बिस्मिल्यार्मानु वाहिम अस्वामलेकिम स्टुडेंट्स Microsoft Excel के एक निवीजियो लेक्षर के साथ मैं हुजयन स्टुडेंट्स आज के स्टुडियो लेक्षर में हम यह समझेंगे के CSB फाइल क्या होती है CSB फाइल कहते हैं कॉमा सेप्रेटिक डैलियो यह देखें ही मैंने Excel की एक फाइल ओपन की हुई है यह यहां पर मैंने प्रैक्टिस का फोल्डर है इसमें यह फाइल जो है इसको ओपन किया हुए अगर मैं Excel की फाइल को क्लोज कर दूँ और इस फाइल पर राइट क्लिक करके यहां से मैं नोटपैड मी ओपन करने की इसको कोश्च करूँ तो यह रेखीं यहां पर हमने यह जो फाइल थी जो हमने ओपन की हिएए थी नोटपैड में यह देटा शो नहीं हो रहा तो अगर आप इस फाइल को शेफ करेंगे इसको आपन कर लेता है और अज़र आप इसको CSV फाइल पाउमेट में सेफ करेंगे तो इसका बाइदा ही होगा कि आप यह एक्सल की जो फाइल है इसको नोट पैड कि देखिए आपर जो भी डैटा है यह ट्रांस्पोस डाइमिकली चेंग टेबल औरियंटेशन इतना भी यहां पर डैटा दिया हुआ है वह आप शोर पर आ सकते हैं अपने नोट पैड में भी उपन कर सकते हैं इसको आपको आप जो है इसको वर्ड पैड मेंजी अपन कर सकते हैं यहां से हम Save As पर क्लिक करेंगे, File पर क्लिक करेंगे, ब्राउज, मैंने Dextra पर रखा हुआ है, folder practice का, तो मैं इसका कोई भी नाम दे देता हूँ, मैं TEST test नाम दे देता हूँ इसका, यहां से मैं File format select कर लेता हूँ, CSV, comma separated value, मैं इसको select करके save कर देता हूँ, और OK की प्रेस की मैंने Yes, इस file को मैं close करूँगा, तो यह देखें यहां पर test के name से file create होगी है, अब अगर मैं write click करके, इस file को किसी और software में open करता हूँ, मैं notepad में इसको open करता हूँ, तो देखें जितना भी हमारा data था, जो हमने Excel में चीज़ें लिखे हुई थी, अब हमें यहां पर भी show हो रही है, लेकिन अगर मैं इसको यह लेकिए यहां पर active करता हूँ, क्लिक करके मैं इसको अगर wordpad में open करता हूँ, तो यही चीज़ हमें यहां पर wordpad में भी open कर show हो जाएगी, लेकिन यहां पर अगर आप देखें तो इसकी जो formatting है, वह formatting इसकी बिल्कुल change हो गई है, यहां पर जो color था, जो भी design थे, style दो सारे का सारा change हो गई है, क्योंकि csv file जो होती है, यह comma separated file values वाली file होती है, जिसमें होता ही है, जितना भी आप Excel का data होता है, वो comma separated हो जाता है, यहां पर जितने भी, यहां पर comma दिये होएं, यह कर किया रहे हैं, यह जो हमारा data है, उसको separate कर रहे हैं, जिस तरह हमने यहां पर दिया होगा था data sales, यह देखें 50 के sales, 75 के sales, और यहां पर percentage ली तो percentage ली value यहां पर आ रही है, उससे आगे हमने दो rows में data लिखा हुआ था, तो जो दो rows का data और columns का data, उसको यहां पर comma सी separate किया हुआ है, तो इसलिए हम कॉमा यूज होते हैं, इसलिए इसको comma separated value file करते हैं, I hope कि आपको CSV file की समझ आई होगी, अगर किसी चीज की समझ ना आई हो तो वीडियो की नीशे comment रोट कीजिएगा, thanks for watching this video,